असलाम अलेकुम कैसे होगाद उम्मीदे कि आप खेरी असा होंगे अलहम्दुलिल्ला मैं भी ठीक हूँ और जी आज में बनाने वाली हूँ जो की धेली स्कीन हो जाती है और मतलब की ऐसे हो जाती है स्कीन लोज हो जाती है फैस की यह की मतलब पैट की जैसी परेगनेंसी के हो जाती है स्कीन फैस की कहीं से भी तो इन अच्रा जैस आपको बताने मीदेर कि अपड़ा एक समयले कि किरम समयल कुछ भी समयले लेकिन बड़ा क्रूधन पवर्फुल होने मारा आफ आज मैं आपको बताने मीं और जो हमने कहीं भी जाने की दूरत ने पड़ेगी हमने अपने मालब की एक रूपिया भी हमारे खशनी होगा और हमारी रेमेडी मालब हमेडी इतने प्यारी बनेगी इतने कमाल की बनेगी जो कि मैं यह ले रही हूँ ऐलोवरा यह तो आप देखकर समझी क्या होंगे से वोश कर लें और तब इसको किसी भी चीज़ के लिए स्कमाल करें अच्छा जी यह मनलब की यह मैं अब दिखा देती हूं आपको जैसे कि मैंने थोड़ा सा निकाल लिया है ऐलोवेरा और अगर आपकी स्किन बलेक है वो भी इसका रिजल्ट इतना कमाल गाए जैसे कि प करें नहींति के बाद डार्क से निशान हो जाते हैं पैट के ओपर तो वो ना मनलब की बलेक भी हो जाते हैं तो उनके लिए भी पूछो मत कितना अच्छा रिजल्ट है इसका और जी अगर मनलब जैसे की होते हैं मनलब वो हो जाते हैं चेहरे जिसके मनलब शादी होती है नहीं शादी होती है और उस चेहरे के निशान हो जाते हैं धूप से डैम हो जाती है तो उसके लिए भी इतनी पावरफुल यह हो मेड़ी यह आपको तुरंत बनाकर तुरंती फैस्पेक की तरह लगाना इतना अमेजिंग इसका रिजल्ट है यह मैं खुद मैं अपने उपर म पारमिस का रिजल्ट है आप इसको जरूर ट्राइब रहें अच्छे यहां पर हम दूसरी चीज़ लेंगे टर्मरी खल्डी जिसके मलब की बैनिफिट पर शुमार होते हैं और यह स्कीन को वाइट करने में काफी हैंफिल होती है लेकिन यह हमने यहां पर थोड़ी लेंग यह स्कीन को किलियर करता है साफ रखता है नरिश रखता है इसकीन को एक टम टॉन देता है लाइट टॉन देता है और बहुत ही अमेजिंग इसका रिजल्ट होता है और इंज जो कि मैं खासकर खुद सभी चीज में इसको इस्तेमाल करती हूँ यह भी हम कुछ ड्रोप ले ज्यादा नहीं लेंगे अगर आपकी ओयली स्कीन है तो आप यहाँ पर इसको ज्यादा नहीं लेंगे और अगर आपकी मलब ड्राई इसकीन है तो भी इसको यहाँ पर आप ड्राई है तो यहाँ पर आप इसको चार से पांश ड्रोप लेंगे लेंगे लेकिन यहाँ पर मे एक कमाल की इसके रिचल्ट है जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूं यहां पर मैं इसको अच्छे से मिक्स करूं गाइब इसको ना मलब की अगर हम लोग इसको ऐसे बनाएंगे लगाएंगे तो इसके रिचल्ट बड़े अच्छे होते हैं लेकिन यह है कि इसको एक तो मिंट लग जाती है अच्छा जी जैसे कि हम घर का अगर काम करते हैं किचन का बच्चों का सबी काम हम कर लेते हैं लेकिन खासकर अपनी जहां बाता है केरी मलब हैर की मलब की स्किन की तो वहां पर हमने आलकस हो जाता है तो आपको बिलकुल भी आलकस निकाना है जैसे कि हम लोग सबी का काम करते हैं घर का करते हैं तो ऐसे ही हम upar ये अपने चहरे के ऊपर जहां भी हमने लग रहें कि स्कीन लूस है वहां पर आप लगाएंगे और उसको लगाएंगे और फिर इसको वुश कर लेंगे हमारी जो सफाई ओताए होती है भर की सफाई भी होती है जो आमारी भी होती है वो भी हमारा हिशा। इसका है और बहुत अच्छा इसका ऐसका धाइजाते का था है जाए सपूनते नहींनाई तो मिसको यह से क दूँगkennt और अगर आपको लगए कि आपको लग रहा है येलो येलो है मनलब की अगर आप इसके अंदर टर्मरी खलदी डालेंगे तो बहुत अच्छ एसके रिजल्ट है magic result है, सच में बहुत कवाल की निशान के बारे में अगर पूछा जाए, ये कि skin loose के बारे में और skin whiting के बारे में तो पूछा जाए, तो इस से अच्छा तो शायद कोई पेक हो, और चाहे तो आप इसको मोटी layer में लगा सकते हैं, और चाहे तो बड़े कमाल की, क्योंकि जितना भी अभी तक आपने कोई चीद ट्राई करी होगी, शायद ही उस कितने result हो, जितने इस homemade case result है, बड़े amazing result है, जरूर इसको ट्राई करना है, और जैसे कि मैंने बताया आपको, अगर आपकी मलब की 10-15 मिन्ट के अंदर ये dry, अगर आपको मोटी लेयर में लगाएंगे, इसकिन लूज के उपर, आपको मोटी लेयर में लगाना है, तो आप उसको उतारेंगे, चाहे तो आप उसको pillow of mask की तरह उतार सकते हैं, ऐसे ही उतार जाएगा, और अगर आप ऐसा काईट से ओपर को उतारना है, जैसे की थोड़ी की निष्चे सैंट उपर को उतारते हैं, ऐसे उतारना है आपको, इतने amazing इसके result है, सच में आपको धहरान नहीं जाएंगे, कि बस मुझे बताने कि इतनी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, इतने कमाल किसके result है, से मसाज सा कर लिया और यह मेरी स्कीन के अंदर आप जोग होगे जैसे कि हम लोग किरिम लगाते हैं सैम बिल्कुल उसी की तरह और इसकीन भी ऐसे लग रही बैबी सॉफ्ट की तरह एकदम और जिसको ट्राइब जरूर करना कोई प्रोब्लम है तो आप मुझे कमेंट में बत पूरी देखा करें इस कीप मत करना और मिलते हैं गली वीडियो में तब तक के लिए बाई अल्ला हाफीज